जय श्री माता महालक्ष्मी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हाथी पूजा माता महालक्ष्मी की हमें कैसे करनी चाहिए घर पर, क्या विधि होता है, क्या विधान है इसका, क्या नियम है व्रत के, तो सभी चीज़ें मैं आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कब इसका विसर्जन करते हैं, कैसे चौकी को हटाते हैं और क्या भोग लगाया जाता है। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप सभी को माता महालक्ष्मी व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये जो व्रत है वो 16 दिवसीय होते हैं, जो कि राधा अष्टमी से शुरू हो जाते हैं। ये भादौ मास की अष्टमी से शुरू हो जाते हैं और अश्विन मास की अष्टमी तक चलते हैं, जो कि पितृपक्ष में अष्टमी आती है उस तक ये व्रत करे जाते हैं। तो जो आखिरी दिन होता है अष्टमी का, उसमें ये हाथी पूजा की जाती है। तो अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी जो होती है वो माता महालक्ष्मी की विशेष पूजा की जाती है। हर घर में हिंदू परिवारों में ये पूजा जरूर की जाती है। घर में सुख शांति समृद्धि के लिए ये पूजा की जाती है। तो माता महालक्ष्मी का आपको यहाँ स्वरूप स्थापित करना है। अक्षत का आसन देकर पहले तो आप चौक पूर लें, आपको पटा या आसन बिछा लेना है और लाल वस्त्र ऊपर से बिछा लेना है। आम के या फिर अशोक के पत्तों से या फिर केले के पत्तों से आप सजावट कर लीजिए। उसका जो पीछे का हिस्सा होता है दोनों तरफ आप उसको अच्छी तरीके से लगा दीजिए। फिर आपको कलश की स्थापना करना है। स्वच्छ साफ एक लोटा भर लें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें, एक पुष्प हल्दी की गांठ, सुपारी और कुछ अक्षत डालकर आपको यहाँ पर कलश की स्थापना करनी है। पंच पल्लव या फिर 5 या 7 पत्ते आप ले लीजिए आम के, और फिर उसके बाद थोड़ा टीका लगा दीजिए, उसको एक पूर्ण पात्र रख दीजिए। उसके ऊपर से आपको एक दीपक को रखना है। आप चाहें तो यहाँ पर श्रीफल भी रख सकते हैं, यानी कि हमारा नारियल को, पानी वाले नारियल को आप थोड़ा सा कलावा लपेट कर रख सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर कलश दीप भी बना सकते हैं। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर हाथियाँ जो रखे हैं, दो दो हाथी मैंने रखे हैं अलग से, तो ये मेरे पास रखे हुए थे तो मैंने पूजा में ही उनको पूजने के लिए रख दिया है। यहाँ पर जो विशेष पूजा होती है वो होती है माता महालक्ष्मी की, जो कि हाथी पर विराजमान है, गजलक्ष्मी जिनको कहा जाता है, तो उनका हमें पूजन करना होता है। थोड़ा सा अक्षत का आसन देकर हमने उनको स्थापित कर दिया है। मिट्टी की ही लाए जाते हैं, मिट्टी की ही पूजा की जाती है, क्योंकि अगर आपके पास ना हो या फिर आपको नहीं मिल पा रहा है मिट्टी के, या फिर आप ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर नहीं व्यवस्था हो पा रही है मिट्टी के हाथी और माता लक्ष्मी की, तो अष्ट धातु के, पीतल के या किसी और धातु के, चांदी सोने के आप लेकर मार्केट से उनका पूजन भी कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर कलश की स्थापना जो की है उसको पूज लेंगे। मेरे पास ये चांदी के माता लक्ष्मी और गणेश जी हैं, तो उनको हमने एक पटे पर विराजमान कर कर स्थापित कर दिया है। उनको भी हम पूज लेंगे। सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा करेंगे, तो उसके बाद माता लक्ष्मी की, हाथियों की और कलश की पूजा करेंगे। हमारे दीपक को प्रज्वलित करने के बाद ही हमारी ये जो पूजा है वो शुरू होती है।
सभी पर हम लाल जो फूल है, पुष्प है, वो अर्पित करेंगे। माता को लाल कलर जो होता है, रंग है, वो बहुत ही प्रिय होता है, इसीलिए आप लाल रंग का ज़्यादा इस्तेमाल करें। और यहाँ सभी जगह पे टीका लगाकर, रोली लगाकर, अक्षत लगाकर, साबुत अक्षत लीजिएगा। हम आ, माता का पूजन कर लेंगे और इसके बाद हम कलश का पूजन कर लेंगे। फिर इसके बाद मैंने यहाँ एक पान रखा है और पान के ऊपर एक सुपारी और इलायची रखी हुई है, आप इसको भी ज़रूर रखें पूजा में। और इसके बाद आपको भगवान को, हमारे गणपति जी को जनी और कलावा अर्पित करना है, माता लक्ष्मी को वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करना है। आपके पास कोई अच्छी नई चुनरी रखी हो तो उसको आप माता पे उड़ा दीजिए। आप उनके वस्त्र भी बदल सकते हैं अगर आपके पास विग्रह हैं तो। उनका पंच पंचामृत से अभिषेक कर कर आप उनके न्यू न्यू जो है आप कपड़े लेके आए हो, वस्त्र लेकर आए हो, वो आप उनको पहना दीजिए। फिर मेरे पास आप देख सकते हैं, मैंने आपको सामग्री में बताया होगा, अभी अगर आप नहीं देखी है वो वीडियो तो देख लीजिएगा कि मेरे पास एक सोने की छोटी सी ताबीज़ टाइप की है जो कि पत्ते में बनी हुई है माता लक्ष्मी सोने की पत्ते पर, तो मैं उनका भी पूजन कर रही हूँ। साइड में आपको दिख रहा होगा कलश के पास रखी अक्षत के ऊपर वो, तो उनका भी पूजन कर लेंगे हम। तो मैं यहाँ पर तीन माता लक्ष्मी हैं जो मेरे पास अलग-अलग धातु की, एक तो चांदी की लक्ष्मी जी हैं, एक सोने की लक्ष्मी जी हैं और एक मेरे पास जो हाथी पर विराजमान है। तो तीन माता लक्ष्मियों की मैं यहाँ पूजा कर रही हूँ। आपके पास जैसी व्यवस्था हो वैसे आप कर सकते हैं, मिट्टी के बना सकते हैं, आपके पास चांदी के चांदी की ले सकते हैं, पीतल की हो तो पीतल की ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो। कुछ भी ना हो तो किसी फोटो में अगर माता लक्ष्मी के आसपास हाथी हैं तो आप उनका भी पूजन कर सकते हैं। अब यहाँ पर माता लक्ष्मी को जो प्रिय चीज़ें होती हैं, चांदी सोने के सामान जो आपके पास हो, आप यहाँ नोट निकाल कर रख सकते हैं। कोई आपके पास लॉकर में रखे हुए जेवरात हो ओ या फिर आपके पास कुछ भी ज्वेलरी वगैरह हो तो उनका भी पूजन जरूर कीजिएगा। कमल गट्टे, गोमती चक्र, कौड़ी और जो भी आपके पास पायल बिछिया हो नए, तो उनको भी यहाँ पर पूजा में ज़रूर रखें, उनका भी पूजन कीजिए। एक वो जो गुंचू आती हैं हमारे यहाँ जो कि अलग-अलग कलर्स की आती हैं, उनका भी मैंने रखा हुआ है, पूजा की है। अब आपको माता महालक्ष्मी के लिए सोलह श्रृंगार यहाँ पर रखना है। हो सके तो बांस की डलिया में रखिएगा, नहीं है तो कोई भी आप थाली या प्लेट ले लें, उस पर चुन्नी लगाकर उसके ऊपर आपको सभी सामान जो है श्रृंगार का, सोलह श्रृंगार सुहाग का सामान वो निकाल कर माता महालक्ष्मी के लिए अवश्य रूप से निकाल के रखिएगा। अगर आपके पास श्री यंत्र हो तो उसका भी पूजन अवश्य रूप से कीजिएगा। मेरे पास यहाँ चांदी का श्री यंत्र है, मैं उसका पूजन कर रही हूँ। आप चाहें तो आपके पास अगर कोई फ़ोटो हो जिसमें श्री यंत्र बना हो या फिर स्टफिक के श्री यंत्र भी आ रखते हैं लोग, तो उसका भी पूजन भी कर सकते हैं। और कुछ भी ना हो तो आप कोई प्रिंट आउट निकाल लें गूगल से, उसमें श्री यंत्र बना हो उसको आप फ्रेम करवा सकते हैं और अपनी दीवार पर लगाकर रोज़ उसकी पूजा करेंगे अगर आप, तो यकीन मानिए आपके घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होगी और लक्ष्मी माता हमेशा आपके घर में वास करेंगी। इसके बाद देखिए मैंने माता महालक्ष्मी को यहाँ पर कुछ भोग अर्पित किया है, जिसमें कि पेठा है और लड्डू है और पेड़े का प्रसाद लगा रही हूँ मैं।
आप चाहें तो यहाँ पर बेसन के, मैदे के और गुड़ के जो पकवान बनाए जाते हैं, जेवर बनाए जाते हैं, वो भी आप यहाँ अर्पित कर सकते हैं। पर मैं यहाँ छोटे रूप में आपको पूजा विधि बता रही हूँ, तो आप जो भी भोग लाए हो मार्केट से या फिर घर पर आपने बनाया हो उसका आप भोग लगा सकते हैं। माता रानी आपके भाव देखती हैं, आपकी चीज़ें नहीं, इसलिए मैं हमेशा ये बात अपनी हर एक पूजा में आपको बताती हूँ। तो पूरे भाव से पूजा कीजिएगा, इत्र और धूप अर्पित कर दीजिएगा। जो भी आपने सामान चढ़ाया है उन सभी को बहुत ही भाव से चढ़ाइए, सब जगह टीका ज़रूर लगाइए। मौसमी फल और मौसमी जो भी आपको फ्रूट्स मिल जाएं तो वो आप अर्पित कर दीजिए। एक पानी पीने के लिए माता रानी के लिए और हमारे हाथी के लिए यहाँ पर जो जल है, लोटा है, वो छोटा सा एक ज़रूर भर कर रखिएगा। और जो आप फल अर्पित कर रहे हैं उसमें केले का प्रसाद ज़रूर लगाइएगा, जो कि हाथी को बहुत पसंद होते हैं केले, तो आप वो ज़रूर रखिएगा। अब मैं यहाँ कपूर से आरती कर रही हूँ, आप चाहें तो आप अलग से घी की बाती का दीपक भी चला सकते हैं, पर दीपक हमारा जल ही रहा है, इसीलिए हम जो आरती है वो कपूर से कर रहे हैं। तो चलिए आज हम आरती कर लीजिए माता महालक्ष्मी की, जो भी आपको आरती आती है वो गा लीजिए। और इसके बाद आप कनक स्त्रोत का पाठ अवश्य रूप से करिएगा। आपको कनक स्त्रोत का पाठ अगर नहीं आता है तो आपको गूगल पर भी मिल जाएगा, उसकी किताब भी आसानी से मार्केट में मिल जाती है। तो आरती आप भगवान को देकर आप समस्त पूरे परिवार को आरती दें, पूरी पूजा का आचमन कर लें और हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि अगर हमारी पूजा में कोई त्रुटि रह जाती है, कोई कमी रह जाती है, उसे माफ़ कीजिएगा। दक्षिणा हमने पहले चढ़ा ही दी है। अब आरती आप ले लीजिए, अपने पूरे परिवार को आरती दीजिए और हाथ जोड़कर प्रार्थना कीजिए कि आपकी पूजा सफल रहे। आपके साड़ी के पल्लू से आप माता के चरण जरूर छू लीजिएगा और जहां आप बैठे हैं उस आसन के नीचे थोड़ा सा जल ज़रूर छोड़िएगा और सबसे आखिरी में माता से सुहाग ज़रूर लीजिएगा। इस तरीके से आपकी पूरी जो पूजा है आपको करना है। I hope कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और न्यू है मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरीके से आपको ये माता महालक्ष्मी का पूजन करना है। और विसर्जन की बात करते हैं तो माता महालक्ष्मी का, खास करके माता लक्ष्मी का हमें विसर्जन कभी नहीं करना चाहिए। सदैव हमारे घर पर वो रहें, हम यही प्रार्थना करते हैं। तो पूरी पूजा आप शाम के समय उठा लीजिएगा और माता महालक्ष्मी को किसी सुरक्षित जगह पर आप पैक कर कर रख दीजिए। आप अगले साल भी इसकी पूजा ऐसे ही कर सकते हैं। इस तरीके से आपको पूरी पूजा करनी है। आप सभी को माता महालक्ष्मी व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।